कोविड-19 से बचने के लिए लोगों को फिलहाल बार बार हाथ धोने के लिए कहा जा रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। सैनिटाइजर जहां कीटाणुओं से हमारी रक्षा करता है, वहीं दूसरी ओर एक और ऐसा पहलू है जो थोड़ा खतरनाक है, वो ये है कि सैनिटाइज़र का ज़्यादा इस्तेमाल एलर्जी, रूखापन और खुजली भी दे सकता है। त्वचा रोग विशेषज्ञों का दावा है कि बाज़ार में मौजूद 90% Hand Sanetizer अच्छी गुणवत्ता के नहीं हैं और लोग इन्हें उपयोग कर रहे हैं, जो कि सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है, क्योंकि इनमें इस्तेमाल होने वाला अल्कोहल और अन्य चीज़ें त्वचा में एलर्जी का कारण बन सकती हैं और इससे त्वचा लाल हो सकती है और छोटे-छोटे दाने भी हो सकते हैं। इनमें एथेनॉल, एन प्रोपेनॉल, आइसोप्रोपाइनल नाम का ड्राई अल्कोहल होता है। इससे त्वचा की प्राकृतिक नमी खत्म हो जाती है और त्वचा शुष्क होने लगती है और खुजली का कारण बनती है। इसको लेकर कई शोध भी हुए हैं और यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबोर्न की रिसर्च बताती है कि हैंड सैनिटाइज़र गंभीर बीमारी दे सकते हैं, इसलिए इसका इस्तेमाल करने से बेहतर होगा कि आप हाथ धोने के लिए साबुन या किसी और चीज़ का इस्तेमाल करें। रिसर्च में ये पता चला है कि सैनिटाइज़र खराब बैक्टीरिया को मारने के साथ-साथ अच्छे बैक्टीरिया को भी मार देता है। इसके अलावा बाज़ार में मिलने वाले सैनिटाइज़र में कई हानिकारक केमिकल होते हैं जो गंभीर बीमारी का कारण बन सकते हैं। इसका लगातार इस्तेमाल सही नहीं होता क्योंकि ये एंटीबायोटिक को आपके लिए निष्प्रभावी बना देता है, जिससे मौसमी बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है। कोरोना वायरस फैलने के बाद से ही सैनिटाइज़र की खपत अचानक से बढ़ गई है, लेकिन आप ये जानकर आश्चर्य में होंगे कि सैनिटाइज़र के ज़्यादा इस्तेमाल से कैंसर, लीवर, किडनी और फेफड़े संबंधित रोग हो सकते हैं। सैनिटाइज़र में पाई जाने वाली खुशबू को बार-बार सूंघने से छोटे बच्चे और गर्भवती महिलाओं की इम्यूनिटी भी कम होती है। सैनिटाइज़र में कुछ ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो शरीर के लिए ठीक नहीं होते। सैनिटाइज़र में मौजूद केमिकल शरीर में अकड़न पैदा करता है, रोम छिद्रों को बंद कर सकता है, जिससे आपकी त्वचा रूखी होने लगेगी। वहीं इसकी खुशबू को बार-बार सूंघने से आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता पर प्रभाव पड़ता है और बच्चे और गर्भवती स्त्रियां इससे ज़्यादा प्रभावित होती हैं। हम ये नहीं कहते कि आप सैनिटाइज़र का उपयोग मत करिए, इसे उपयोग करिए, लेकिन सीमित मात्रा में कीजिए। जहां ज़रूरत हो वहीं सैनिटाइज़र का उपयोग करें, नहीं तो घर में रहने के दौरान आप साबुन या गर्म नमक के पानी से भी अपने हाथों को साफ कर सकते हैं। Ghamasan डॉट कॉम ऐसी किसी बात की पुष्टि नहीं करता। ये खबर कुछ रिसर्च के आधार पर बताई गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.